आज देश में गरीबों को संबान भी मिल रहा है और सुरक्षा भी अधिकार मिल रहे हैं और योजनाओं का लाब भी जहां पहले गरीबों और वंचितों के अधिकारों को हाशीप रखा जाता था वहीं प्रधान मंत्री शरी नरिंदर मोधी जी के उर्जवान नित्रतों में केंदर सरकार अंतियो दय के लक्ष के साथ देरंतर आगे बढ़ रही है पंडित दीन दयाल उपाध्याई जी के अंतियो दय के मंत्र को आत्म साथ कर मोधी सरकार गरीब कल्यान वह गरीबी उनमूलन के लक्ष के साथ कई महतोपून योजनाओं का सपलता पूर्वक कर्यान वयन कर रही है जिनके परिणाम सुरूप आज देश का अंतिम पंक्ती का व्यक्ति भी राष्ट्र निर्मान में अपनी अहम भूमी का सुनिश्चित कर रहा है लेकिन आज देश में जो सरकार है वो गरीब की सरकार है इसलिए वो गरीब को अपने हाल पर नहीं छोड़ सकती और इसलिए आज देश की नित्यों के केंद्र में गरीब है आज देश के निर्णों के केंद्र में गरीब है पहले जहां देश के जरूरतमन नागरिक, पिजली, पानी, सड़क जैसी दुनियादी सुमिताओं से भी पंचित थे वहीं आज उन्हें मोधी सरकार में संबल प्रदान हुआ है पीम आवाज योजना के तहट गरीब परिवारों को पक्के मकान मिले जिन में से 70 प्रतिशत गरों पर मालिकाना हक बहिलाओं का है जल जीवन मिशन से हर घर नल से स्वच जल पहुँचा गरीब कल्यान अन्योजना से 80 करोर से अधिक लोगों को मुफ्त राशन मिला उज्वला योजना से परिवारों को मुफ्त गैस कनेक्शन मिले सोभागी योजना से गरीब परिवारों के घर रोशन हुए गरीब परिवारों को सामाजिक सुरक्षा के साथ साथ आर्थिक सुरक्षा भी बिले, देश का गरीब भी रोजगार और सुरोजगार से जुड़कर आत्म निर्बर भारत की संकल्पना को साकार कर सके, इसके लिए मोधी सरकार में कई महत्वपूर योजनाओं की शुरूवा मुत्रा योजना से वे युवा प्रोच साहित हुए जो अपना उद्यम स्थाप्रित करना चाहते थे उन्हें आसान शर्तों वे कम ब्यासदर पर रिण उपलब्द करवाया गया पी-म स्वनीधी योजना के मात्यम से बिना गारंटी लोन मिलने से रेहडी पट्री वालों को कारोबार करने में आसानी होई आर्धिक सशक्तिकरण और रोजगार श्रजन पर ध्यान केंद्रित करते हुए जमीन इस्तर पर उद्गम शीलता को बढ़ावा देनने के उद्दे सरकार में शुरू की गई अटल पेंशन योजना एक स्वस्त भारत का निर्बान हो सके इसके लिए आयोश्मान भारत योजना आरंब की गई इसके मात्यम से गरीब परिवारों को मुफ्त वे बेहतर इलाज की सुविधा मिल रही है अंतियोते के मंत्र के साथ पिछले नौ वर्षों में मोधी सरकार द्वारा किये गए कारियों से आज भारत का गरीब वर्ग भी आत्म निर्भर बनकर नव भारत के निर्मान का साक्षी बन रहा है लक्ष गरीब कल्यान का नए भारत के निर्मान का झाल झाल